फ्रेंड्स, मैं आज अपने KITCHEN में आपके साथ बहुत ही एक रिफ़्रेशिंग ड्रिंक की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसमें मैं बहुत ही ईजिली अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स यूज़ करके ही बनाऊंगी। जो सबसे पहले तो इसमें मैंने काला तुलसी ऐड किया है, आंवला है, सेब है, अदरक है, गाजर है, चुकंदर है और पेठा है। तो चलिए अब देखते हैं हम कैसे इसको बनाना है। और इसमें अगर आपके पास कोई एक चीज़ नहीं है तो उसको आप स्किप भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने काला तुलसी ले लिया और 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया, उसको छोटे छोटे पीस में मैंने काट लिया क्योंकि मैं इसको मिक्सर ग्राइंडर में पीसूँगी। अगर आपके पास जूसर है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसमें आपको इतने छोटे पीस नहीं करने से भी चलेंगे, डायरेक्ट गाजर को आप पूरा डाल सकते हैं। 3 से 4 आंवला मैंने इसमें डाल दिया है। अगर आपके पास आंवला नहीं है तो आप नींबू भी ऐड कर सकते हैं। इसका स्वाद बढ़ाने के लिए, साथ ही इसका न्यूट्रिटिव वैल्यू बढ़ाने के लिए मैंने एक एप्पल दे दिया। अगर एप्पल आपके घर में उस वक्त नहीं है तो आप छोड़ सकते हैं इसको। और साथ ही साथ मैंने बीटरूट भी दे दिया, इसमें 2 बीटरूट दे दिया मैंने काट के इसमें, और इसको छोटे छोटे पीसेस में मैंने काट लिया है अच्छे से धोकर इसका छिलका निकाल के। साथ ही साथ मैंने एक गाजर भी इसमें दे दिया है। सबको मैं पीसेस में छोटे छोटे इसीलिए काट रही क्योंकि मैं इसको एक ग्राइंडर जार में पीसूँगी थोड़ा सा पानी की सहायता से। अभी इसमें मैं पेठा ऐड करूँगी एक पीस, क्योंकि मेरे पास पहले का पेठा पड़ा था तो मैंने सोचा पहले उसको यूज़ कर लेती हूँ, क्योंकि ऑलमोस्ट डेली ही बनता है ये मेरे घर में, हफ्ते में 3-4 बार तो बनता ही है। तो अभी मैं इसको अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल के पीस लूँगी। तो पीस लिया मैंने इसको अच्छे से। तो मैं एक मसलिन क्लॉथ लेकर साफ़ बर्तन में उसको रख के और इसको छान लूँगी। इस रिफ़्रेशिंग जूस में जो भी इंग्रेडिएंट्स है उसके जो बेनिफिट्स है उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं पेठे के जूस की जो रेसिपी है वो कैसे बनाते हैं और उसके जो गुणवत्ता है वो भी, उसका भी जो वीडियो है उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आप देखना चाहें तो ज़रूर देख सकते हैं। आशा करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो subscribe भी ज़रूर कीजिएगा। तो आप भी इस ड्रिंक को बनाइए और ज़रूर पीजिए। Thanks for watching.